जय हिंद, जय Bharat and welcome to CUET UG study capital. तो जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में board exam देने वाले हैं, आप सबको पता होगा आपका पैटर्न चेंज हो चुका है और ये हम कुछ तरीके से ये कह सकते हैं कि सीबीएसई भी चाहता है बच्चे सीयूईटी की तैयारी करें। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ कि जो पैटर्न चेंजेस हुआ है वो पैटर्न चेंज में जो बच्चे सीयूईटी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा काम की चीज़ें हैं और करनी भी चाहिए। अगर तुमसे बोर्ड की तैयारी कर रहे हो, बोर्ड में नाइन्टी परसेंट मिलाओगे तुमको कुछ भी नहीं मिलने वाला है, बगल वाले डिग्री कॉलेज में जाना पड़ेगा। तो सीयूईटी की प्रिपरेशन तुमको करनी ही करनी चाहिए, ठीक है। तो पैटर्न चेंज में भी यहाँ पे हमको सेम चीज देखने को मिली है। सीबीएसई ने इस ईयर के लिए पैटर्न चेंज कर दिया है। ये कोई मनगढ़ंत बात नहीं है, या तो ऐसा नहीं न्यूज़पेपर में से कोई हेडलाइन बन के आ रही है। सीबीएसई का ऑफिशियल डाटा इसके ऊपर निकला था, बुलेटिन निकला था। वो सामने वाला बुलेटिन आपके लिए मैंने खुद ही निकाल के रख दिया है भैया। यही बुलेटिन आया था जिसमें सीबीएसई ने कहा हम अपने पैटर्न में थोड़ा सा चेंजेस कर रहे हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड, और ये चेंजेस और भी बढ़ने वाले हैं, मतलब हमको और सालों में और चेंजेस देखते हुए मिलेंगे। लेकिन अभी इन्होंने जो चेंज किया है उसके बारे में उन्होंने बता के रखा हुआ है। इसी के सेकंड या थर्ड पेज में आपको सेम पेज देखने को मिलेगा। ये पेज मैंने कहीं से उठाया नहीं है, ये जो उनका ऑफिशियल बुलेटिन था वहीं से पेज उठाया है। पहला इनकी बात है इलेवेंथ और टेंथ के लिए, नाइन्थ और टेंथ के लिए, नाइन्थ और टेंथ के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। तुम इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए देखो, ट्वेल्थ वाले बच्चे खासकर जिनको अभी board exam भी देना है और सीयूईटी भी देना है। तेईस चौबीस में हमारा क्या सिस्टम था? तेईस चौबीस में ये था, आपके जो कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स क्वेश्चन थे, जो शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर क्वेश्चन होते हैं, जैसे हमेशा से प्रथा चली आ रही है कि लॉन्ग आंसर और शॉर्ट आंसर क्वेश्चन आते थे, वो फोर्टी परसेंट आते थे, ठीक है। उसके बाद आपके जो एमसीक्यू वाला पार्ट था वो ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन आना शुरू हो चुका था, एमसीक्यू वाले ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन एमसीक्यू आते थे, और आपके जो कंपिटेंसी फोकस्ड क्वेश्चन थे वो आपके फोर्टी परसेंट आते थे। इस साल चेंजेस में क्या किया गया है भैया? इस साल चेंजेस में आपके जो कंपिटेंसी फोकस्ड क्वेश्चन आते हैं, जिसको हम केस बेस्ड क्वेश्चन कह सकते हैं, मतलब एक तरह से मैं कह दूं जो रटे रटाए अपन गाइड के आंसर लिखाते हैं ना, ओसवाल और ओसवाल ऑल इन वन के, वैसे क्वेश्चन ना जान के सीबीएसई चाहता है कि भैया कंपिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आए, केस बेस्ड क्वेश्चन आए, कि बच्चों का क्या रिएक्शन होता है क्वेश्चन को देखिए, उस हिसाब से चीजें बताई जाए। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग जैसे कोई ज्योग्राफी पढ़ रहा है तो ज्योग्राफी हम सबको पता होता है यार हिमालयन रिवर से क्वेश्चन आएगा इलेवन ट्वेल्थ में, या तो पेरिनियल रिवर से क्वेश्चन आ जाएगा, या तो वेस्टर्न घाट से क्वेश्चन आ जाएगा। लेकिन अभी सीबीएसई चाहता है कि केस बेस्ड क्वेश्चन आए। जैसे एक फॉर एग्जाम्पल ये हो सकता है कि डिफरेंस पूछ सकता है कि लैंडस्लाइड हिमालयन रीजन में और वेस्टर्न रीजन में क्यों होती है, दोनों का आप बताइए। तो हमको बताना पड़ेगा भैया हिमालयन रीजन में जो रिवर्स होती हैं वो माउंटेन्स को क्रश करती हैं, वेस्टर्न रीजन में क्या होता है वहां लैंडस्लाइड थोड़ा कम आती है क्योंकि वहां के जो पेरिनियल रिवर्स है वो इतनी पावरफुल नहीं होती जितनी हिमालयन रिवर्स होती है। फिर हमको बताना पड़ेगा दोनों जगह माइनिंग होती है, फिर टूरिस्ट भी जा रहे हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है उसके कारण भी प्रॉब्लम हो रही है, मिनरल्स की जो खदान की जा रही है उसके कारण भी प्रॉब्लम हो रही है। तो मोर ऐसा हम कह सकते हैं कि ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चन या केस बेस्ड क्वेश्चन सीबीएसई चाहता है भैया ऐसे क्वेश्चन का आंसर दिया जाए। प्लस इसमें उसने कहा है हम केस बेस्ड क्वेश्चन भी दे सकते हैं, हमारा मन पड़ेगा तो हम एमसीक्यू वाले भी देंगे, सोर्स बेस्ड इंटीग्रेटेड क्वेश्चन देंगे। एक बात ध्यान रखो, तुम्हारा सब कुछ आना सिलेबस से ही है, सिलेबस से बाहर नहीं आएगा। पर ना ये भी सीबीएसई चाहता है कि आप लोग एनसीईआरटी पढ़ने की जो हमारी आदत छूट गई है, जो हम लोग ऑल इन वन ओसवाल ये सब पढ़ते रहते हैं, इन सबको बंद करके यूपीएससी सीबीएसई चाहता है कि एनसीईआरटी में वापस लौटो भैया, क्योंकि आपके जो रटे रटाए आंसर है वो अब काम नहीं आने वाले हैं, क्योंकि फिफ्टी परसेंट फोकस इसने केस बेस्ड क्वेश्चन और एमसीक्यू क्वेश्चन को दे दिया है। अब ऐसा मत समझना कि कोई बहुत अलग से क्वेश्चन आ जाएगा ना, जैसा क्वेश्चन आ रहा है वैसा ही आ रहा है, पर रटे रटाए वाला आंसर क्वेश्चन नहीं आएगा। जैसे ना एक टीचर लोग आंसर लिखवा देते थे कि यहाँ से अंडरलाइन करके यहाँ से अंडरलाइन लिख लो, ये सेम आंसर को लिख के आ जाना, और सबको सेम जैसे नंबर मिल जाते थे। जिसकी राइटिंग अच्छी होती है उसको थोड़ा ज्यादा नंबर मिल जाते थे, जो थोड़ा डायग्राम बनाता था ज्यादा नंबर मिल जाते थे, बाकी सबको सेम नंबर मिलते थे। वैसा वाला सिस्टम भी है, लेकिन वो अभी केवल तीस परसेंट रह गया है, बीस परसेंट तुम्हारा एमसीक्यू रह गया है, पचास परसेंट ये हो गया, और पचास परसेंट तुम्हारे केस बेस्ड क्वेश्चन हो चुके हैं। तो देखो बीस परसेंट एमसीक्यू उन्हीं से बनते हैं जो बच्चे अच्छे से एनसीईआरटी को पढ़ते हैं, रीड करते हैं, अंडरलाइन करते हैं और अच्छे से पढ़ते हैं, उन्हीं से एमसीक्यू बनते हैं। प्लस अब जिन्होंने टॉपिक अंडरस्टैंड किया है वही इसका फायदा बता पाएंगे। जैसे मान लो एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता था बायोगैस प्लांट के ऊपर, तो उसमें सब लोग क्या पढ़ के आ जाते थे कि बायोगैस प्लांट में उसका डायग्राम बना देंगे, वो चीजें बना देंगे। अब सीबीएसई चाहता है कि बायोगैस प्लांट जो प्लांट बनाया जाता है उसके फायदे क्या क्या हैं, उसके नुकसान क्या क्या हैं, कौन कौन से ज्यादा स्टेट में पोटेंशियल है बायोगैस प्लांट के बारे में, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हिस्ट्री में भी हो गया, पॉलिटिकल साइंस में भी यही सेम चीज चाहता है सीबीएसई भैया कि आप लोग थोड़ा सा कंपिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन या थोड़ा सा इंटीग्रेटेड क्वेश्चन। इंटीग्रेटेड का मतलब क्या होता है, दो टॉपिक्स को मिक्स करके पढ़ाना। जैसे फॉर एग्जाम्पल रिसेंटली हमारे संविधान में संशोधन हुए हैं, तो अगर यूपीएससी पूछ सकता है कि सेकुलरिज्म का इंडियन कॉन्टेक्स्ट में मतलब बताइए और उसका दूसरे कॉन्टेक्स्ट में मतलब बताइए, जो हमने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है, जो हमारे क्लास इलेवंथ की बुक होती है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन नेटवर्क, इलेवंथ वाली नहीं ट्वेल्थ वाली बता रहा हूँ मैं, जो वर्ल्ड कंटेम्प्रेरी पॉलिटिक्स की बुक होती है, उसमें पूछ सकता है कि सेकुलरिज्म का इंग्लैंड में क्या मतलब है और सेकुलरिज्म का इंडिया में क्या मतलब है। तो भैया हमारे इंडिया में सेकुलरिज्म में जो गवर्नमेंट होती है वो थोड़ा बहुत रिलीजियस मैटर पर भी काम करती है, लेकिन इंग्लैंड का जो सेकुलरिज्म है वहां पर रिलीजियस मैटर को एकदम अलग कर दिया जाता है, पॉलिटिक्स को एकदम अलग कर दिया जाता है। इंडिया में क्या है, पॉलिटिक्स और रिलीजन थोड़ा बहुत इंटरफेयर करते हैं, तो ये हमको चीजें थोड़ा सा सोर्स बेस्ड और कॉम्पिटेंसी बेस्ड बनाने पड़ेंगे और इंटीग्रेटेड करके क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। जैसे दो टॉपिक्स को मिक्स करके क्वेश्चन आने वाले हैं, पेपर टफ नहीं होने वाला है, ये बस समझो पेपर टफ होने वाला है। पेपर ना बस अच्छे से उनको समझ में आएगा जिन्होंने अच्छे से एनसीईआरटी पढ़ी है, कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझा है, यहाँ तक कि वो कि जो बच्चों पीवाईक्यू पढ़ के रट के आंसर चले आते थे वो वाला सिस्टम थोड़ा सा खत्म हो रहा है भैया, क्योंकि वैसा वाला सिस्टम केवल तीस परसेंट है जो आपके शॉर्ट और लॉन्ग आंसर आएंगे, बीस परसेंट एमसीक्यू जो बच्चे ढंग से पढ़ के जाते हैं उन्हीं से बनते हैं। अब जिन्होंने फिफ्टी परसेंट वेटेज दिया है, अब एक कितने केस बेस्ड क्वेश्चन देते हैं, कितने इंटीग्रेटेड देते हैं, कितने कंपिटेंसी बेस्ड देते हैं और कितने फॉर्म ऑफ एमसीक्यू देते हैं, ये इन्हीं के ऊपर है। पर ये आपका पैटर्न चेंज हो चुका है। खास बात यह है सर, हमारे सीयूईटी में भी किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, एमसीक्यू प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। सीयूईटी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है सर जो हमको पढ़नी है, एनसीईआरटी को अच्छे से सॉल्व करना है, पीवाईक्यू को बढ़िया से प्रैक्टिस करना है और रिवीजन पे प्रॉपर ध्यान देना है। ये तीन मूल मंत्र है भैया किसी भी अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेने का। सीबीएसई ने भी कह दिया, मैं भी अपने बच्चों को भैया लगा देता हूं कि वो लोग भी वापस एनसीईआरटी में लौट आओ, ठीक है। तो ये चेंजेस थे, ऐसा कोई बहुत भयंकर चेंजेस नहीं है, जैसा पढ़ाई कर रहे हो पढ़ाई करते रहो, पर अपने गाइड पे जो तुमने भरोसा बना के रखा हुआ है उस पर थोड़ा हटो, एनसीईआरटी पढ़ना स्टार्ट कर दो। तुम गाइड पढ़ के बोर्ड में ले भी आए सत्तर अस्सी नंबर तो क्या फर्क पड़ेगा अगर तुमको बगल वाले कॉलेज में, घटिया कॉलेज में जाना पड़ेगा, है ना। अल्टीमेटली अपने आपको सीयूईटी के लिए प्रिपेयर करो, उसके लिए अपने दो घंटा तीन घंटा टाइम निकाला करो, है ना। आप सीयूईटी के रिलेटेड कोई भी हेल्प चाहते हैं मुझसे आप बहुत आसानी से पूछ सकते हैं हेल्प के लिए, ठीक है।
ये रहा WhatsApp number nine one nine eight four five one one two zero. अगर आपको पीवाईक्यू चाहिए अपने सब्जेक्ट्स के, सर आप मेरे को हिस्ट्री वाले पीवाईक्यू सेंड कर दिए और सिलेबस सेंड कर दीजिए, बस इस व्हाट्सअप नंबर में इतना लिख देना, सर मैं बीएससी का पेपर देना चाहता हूँ delhiuniversity का, मुझे बीएससी के पीवाईक्यू सेंड कर दीजिए, मैं सारे पीवाईक्यू आपको सेंड कर दूंगा। अगर आप कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं, ध्यान रखना कोर्सेज मतलब सिर्फ आपको दिन में दो घंटे क्लास ही दिया करेंगे हम लोग, दिन में दो घंटे ज़्यादा क्लास नहीं होगी। तो भैया मोस्ट अफोर्डेबल कोर्स आपके पास हाजिर है। अगर तुम ये बहाना मार रहे हो कि कोर्स बहुत महंगे हैं, पैसे कारण नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं, तो ये बहाना मत मारो अब, क्योंकि बहुत सस्ता कोर्स, सबसे इंडिया में अफोर्डेबल कोर्स, इससे ज़्यादा सस्ता कोर्स कहीं पर भी नहीं है। और हाँ, क्वालिटी पर एक कॉम्प्रोमाइज मत सोचना कि क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है ना, क्वालिटी पे एक भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा। सारे इसमें आपको फीचर्स मिलेंगे, मैं कुछ ऐसा बताना नहीं चाहता हूँ आपको। लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस, आपको लाइव के बाद रिकॉर्डिंग क्लासेस मिलेगी, डीपीपी मिलेगी, प्रैक्टिस शीट मिलेगी, डाउट सेशन हुआ करेगा, सिलेबस कंप्लीट होगा, पीवाईक्यू सब कुछ होगा, सब कुछ मिलने वाला है तुम लोगों को। यहाँ तक कि मैं आपको मेरा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर भी आपके पास रहेगा, जो व्हाट्सअप में बच्चे जुड़े हुए हैं, ये भी मेरा व्हाट्सअप नंबर ही है, बट जो पर्स-, जो पेड वाले बच्चे होते हैं वो कभी कभी डायरेक्टली फोन लगा के डाउट पूछना होता है, डायरेक्टली पूछ लेते हैं। तो तुमको हर चीज़ में हेल्प की जाएगी। बस तुमको करना क्या है, जो तुमने अब तक नहीं स्टार्ट किया है, पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो। और एक और चीज, अपने दिमाग में बोर्ड का भूत उतार दो और सीयूईटी का भूत लगाना शुरू करो, ठीक है। स्टार्ट कैसे कर सकते हैं सर? स्टार्ट पहले ये डिसाइड करो आपको किस कोर्स का पेपर देना है। ये मत करना सर मैं बीए का भी दूंगा बीएससी का भी दूंगा ना, एक चीज डिसाइड करो, फिर ये चूज करो कौन सी यूनिवर्सिटीज में आपको जाना है, फिर देखो उस यूनिवर्सिटी में कौन कौन से पेपर आने हैं, क्या जनरल टेस्ट आना है, आता ही आता है, क्या लैंग्वेज आना है और डोमेन आना है, तीनों को तैयारी करना स्टार्ट कर दो। नहीं समझ में आ रहा है तो सबसे ईजी वाले सब्जेक्ट से स्टार्ट करो जो सबसे ज्यादा ईजी है। और आपको देखना है कि क्वेश्चन का लेवल किस तरह का आता है, तो एक काम करो, एक चैप्टर पढ़ो, दो तीन चैप्टर पढ़ लो, अब तक क्लास ट्वेल्थ में पढ़ ही लोगे होगे, फिर जाकर डोमेन का पेपर देखो किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। डिट्टो एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन आ रहा है, डिट्टो, पर तुमने एनसीईआरटी तुमको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अगर कोर्स परचेज करना चाहते हो तो STUDY CAPITAL CUET का ऐप डाउनलोड कर दो, B A, B S C, B com, B A, B Voc और बी एल एल बी सारे कोर्सेज तुमको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और भैया प्राइस इतना कम है ना कि जितना तुम लोग एक पार्टी में जाके उड़ा आते हो ना पैसा, उससे भी ज़्यादा प्राइस कम है, ठीक है। पाँच छः सौ की, सात सौ की शर्ट पैंट ले लेते हो ना, उससे भी ज़्यादा कम प्राइस है। नाइन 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 में आपको पूरी तैयारी कराई जाएगी। इससे ज़्यादा सस्ता कोर्स, ये बहुत ही लिमिटेड पीरियड के लिए है, दिवाली के बाद थोड़े दिन का ऑफर है। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, ये ऑफर चल रहा है, तो जल्दी से इसको ग्रैब कर लो, ठीक है। करना क्या है, STUDY CAPITAL CUET की ऐप डाउनलोड कर लो। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, अगर आपको मान लो कोर्स वहां पे दिख जाएंगे, परचेज कर लो। परचेज करने में कोई दिक्कत आ रही है तो nine three three six two five seven five five seven three four five ये नंबर है, इसमें कॉल करके आपकी परेशानी सॉल्व कर दी जाएगी। यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो जो तुम लोगों को समझ में आए, ठीक है। स्टडी, टेलीग्राम भी है मेरा, CUET UG STUDY CAPITAL के नाम से, इसमें ऑलमोस्ट पंद्रह सौ बच्चे जुड़े हुए हैं, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए ध्यान रखो और बस भैया पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि अच्छा कॉलेज मिल जाएगा, सच में लाइफ बन जाएगी। बकवास कॉलेज मिलेगा, घटिया कंपनी मिलेगी, दिमाग भी घटिया तरीके से काम करेगा, जॉब भी अच्छी नहीं मिलने वाली, ठीक है। पढ़ाई करो।